परिचय बच्चों, क्या मुझे तुम में से कोई जयामिती का अर्थ बता सकता है? सर, ये गणित की सबसे प्राचीन शाखा है हाँ, लेकिन क्या तुम इसे परिभाशित कर सकती हो? कोई और? सर, विभिन आकारों और आमापों के अध्यन को जयामिती कहते हैं बिल्कुल सही, जयामिती के कई प्रकार होते हैं जैसे, युकलीटियन जयामिती, घैर युकलीटियन जयामिती, निर्देशांक जयामिती इत्याती आज हम निर्देशांक जयामिती के बारे में सीखेंगे, तो आओ शिरू करें उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे निर्देशांक जैमिती की अवधारणा समझना कारतिय पधती की व्याख्या करना निर्देशांक अक्षों से किसी बिंदू की लामबिक दूरी मापना यदि निर्देशांक ग्यात हो, तो किसी तल में एक बिंदु का निर्धारन करना निर्देशांक जयमिती में प्रेयोक्त पदों को परिभाशित करना परिभाशा ग्रिट चैतिज और उर्धवाधर रेखाओं के प्रारूप को ग्रिट कहते हैं, जो समानिता वर्ग का निर्माण करते हैं एक्स अक्ष किसी ग्रिट पर एक चैतिज संख्या रेखा, एक्स, सबसे छोटी और ज्यादा तर चैतिज रेखा होती है वाई अक्ष निर्देशांक पर एक उर्धवाधर रेखा, वाई सबसे बड़ी रेखा होती है और सीधे उपर को जाने वाली या उर्धवाधर होती है निर्देशांक किसी ग्रिड में किसी बिंदू की अवस्थिती का निर्धारम करने वाली संख्याओं का क्रमित युक्म जैसे तीन चार निर्देशांक जयामिती की परिभाशा निर्देशांक जयामिती जयामिती ये रूप से निरूपित संख्याओं के क्रमित युक्म का अध्यान है का प्रारंभिक विकास रहने दकार्ते ने किया था। इस पधती को प्राया कार्थिये पधती कहा जाता है। कार्थिये पधती का प्रयोग बिंदु के निर्धारण और ग्राफ रेखाओं को खीचने में किया जा सकता है। इसे आयताकार निर्दशांग पद्धती भी कहा जाता है। मोलता यह दो संख्या रेखाओं का युक्म है। X अक्ष और Y अक्ष। X अक्ष को भुज भी कहते हैं। Y अक्ष को कोटी भी कहते हैं। निर्देशांगों को बंद कोश्ठक में लिखते हैं। X निर्देशांग को पहले और Y निर्देशांग को उसके बाद लिखते हैं। केंद्रिया दोनों अक्षों का प्रतिछेद शुन्ने शुन्ने होता है। कार्तिये पद्धती में प्रयुक्त पद। आईए आगे बढ़ने से पहले कुछ परिभाशाओं को देखें। आईए सीधी रेखा होती है जिस पर पूरांग शमानदूरी पर बिंदू के रूप में चिहनित होते हैं। मूल बिंदू एक संख्या रेखा जो एक निश्चित बिंदू द्वारा दो सम्मित आदे भागों में बटी होती है। उसे मूल बिंदू कहते हैं, यह संख्या शून्ने होती है। निर्देशांक तल एक दूई विमिये तल में प्रतीक बिंदू एक निश्चित संख्याद्वारा प्रदर्शित होता है, और इसके उलट भी सत्य है। इसे एक्स वाई तल भी कहते हैं। निर्देशांक अक्ष धनात्मक और रिनात्मक दोनों तिशाओं में एक्स अक्ष और वाई अक्ष को संयुक्त रूप से निर्देशांक अक्ष कहते हैं। चतुर्थांश अक्ष तल को चार चतुर्थांशों में विभाजित करता है। निर्देशांक अक्षों से किसी बिंदू की लांबिक दूरी का मापन। आईए, अब सीखें कि एक बिंदू की निर्देशांक अक्ष से लांबिक दूरी कैसे मापी जाती है। अब X और Y अक्षों से बिंदू A की लांबिक दूरी का मापन करना सीखें। हल, X अक्ष पर लंब A M खीच ये और Y अक्ष पर लंब A N खीच ये. हम देख सकते हैं कि बिंदू A की X अक्ष के सापेक्ष धनात्मक दिशा में Y अक्ष से मापी गई लामबिक दूरी है A N बराबर O M बराबर दो एकक. और बिंदू A की Y अक्ष के सापेक्ष धनात्मक दिशा में X अक्ष से मापी गई लामबिक दूरी है A M बराबर O N बराबर तीन एकक. निर्देशांक ग्यात करना निर्ने लिखित तल में बिंदू A के निर्देशांक ग्यात कीजे. चरण एक बिंदू A का X निर्देशांक घटा तीन है जैसा की नीचे दिखाया गया है X अक्ष के सापेक्ष Y अक्ष से मापी गई इसकी लामबिक दूरी तीन है चरण दो बिंदू A का Y निर्देशांक पांच है जैसा की नीचे दिखाया गया है, वाई अक्ष के सापेक्ष, एक्स अक्ष से मापी गई इसकी लांबिक दूरी पाँच है चरण तीन अब पहले एक्स निर्देशांक और फिर उसके बाद वाई निर्देशांक को लिखकर निर्देशांकों को कोश्ठक में बंद कीजे इस प्रकार बिंदू एका निर्देशांक घटा तीन पाँच है निर्देशांक तल में एक बिंदू को आले खित करना आईए अब निर्देशांक तल में एक बिंदू आलेखित करना सीखें। एक एकक को निरुपित करता हो। चरण दो मूल बिंदू से प्रारंभ करके रनात्मक एक्स अक्ष पर चार एकक गिनिये जो की घटा चार है और संगत बिंदू एम के रूप में अंकित कीजिये। चरण तीन अब मूल बिंदू से धनात्मक वाई अक्ष पर चै एकक गिनिये जो की चै है और संगत बिंदू को एन के रूप में अंकित कीजिये। चरण चार, एम से प्रारंब करके वाई अक्ष पर धनात्मक दिशा में चै एकक गिनिये और एन से शुरू करके एक्स अक्ष पर रनात्मक दिशा में चार एकक गिनिये। दोनों रेखाओं के मिलन बिंदू को एके रूप में अंकित कीजिये। क्या आप जानते हैं? सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोराएं। निर्देशांक तल एक्स वाही तल एक दूई विमिये तल जिसमें प्रतीक बिंदू सिर्फ एकी ही संख्या से प्रदशित होता है और इसके उलट भी सत्य है। तल की क्षेतिच रेखा को एक्स अक्ष और उर्दवा धर रेखा को वाई अक्ष कहते हैं। निर्देशांक अक्ष तल को चार चतुर्थांशों में विभाजित करते हैं। किसी बिंदू की वाई अक्ष से दूरी उसका एक्स निर्देशांक या भुज कहलाती है। मूल बिंदू का निर्देशांक शूनने शूनने होता है। कक कै एक आ刚हीं वाई खाई चतुर्थानटर। च्राऑर्था से सन्थ कषे घक्ष बिंद॥ाएशों में बि tooling्लो कॉ झास में और कर टो छूनने होता है। कि किम आदो प्लिंदू कर तल का रखशता है।